कुछ मईने इसी प्रकार गुजर जाते हैं राजा विक्रमा दित्य की हालत बहुत जादा बिगड़ जाती है उन्हें मच्छर मक्हियां तक परेसान करने लगते है तेल ले लो तेल एकदम सुध तेल है ले लो बेटा बहुत अच्छा तेल है अरे माता जी क्या आप मुझे थोड़ा सा तेल दे सकती है मुझे या मक्हियां बहुत परेसान कर रही है यदि थोड़ा सा तेल लगा लूँगा तो ये मक्हियां चली जाएंगी मुझे लगता है ये कोई पीडित है मुझे इसकी मदद करनी चाहिए ठीक है बेटा तुम परेशान मत हो मैं तुम्हें अपने हाथों से तेल लगा देती हूं फिर वाबूरी महिला विक्रम दित्य को तेल लगाने लगती है अच्छा बेटा अब तुम्हारे तेल लग चुका है अब मैं चलती हूं इतना कहकर वा बूरी महिला वहां से चल पड़ती है उस दिन वा महिला तेल बेजते बेजते ठक जाती है लेकिन उसके तेल का मटका खाली नहीं होता है अरे मा जी आपको तो बुखार हो गया है नहीं बेटा मुझे बुखार नहीं हुआ है आज मैं तेल बेजते बेजते बहुत ठक गई हूँ और मुझे लगता है कि कल मैं तेल बेजने नहीं जा पाऊंगी कोई बात नहीं मा आप ये दवाई खा लो कल से मैं तेल बेजने जाया करूँगा सुबा होते ही संतु तेल का मटका सिर्पर रखता है और तेल बेचने के लिए निकल पड़ता है चलते चलते संतु उसी जगे से गुजरता है जहां पर राजा विक्रमा दित्ते पड़े हुए थे अरे तेल वाले भईया कृपया मुझे थोड़ा सा तेल दे दीजिए मुझे ये मक्षियां परेसान कर रही है मैं इस तेल को अपने सरीर पर लगाऊंगा लेकिन भईया मेरे पास पैसे नहीं है अच्छा पैसे है नहीं और तेल चाहिए क्या सुबा सुबा तुझे मैं ही मिला था तेल मांगने के लिए तुने तो आज मुझे से तेल मांग कर मेरा दिन ही खराब कर दिया मुझे लगता है आज मेरा कोई तेल भी नहीं खरी देगा इतना कहकर संतु वहां से चला जाता है तेल ले लो तेल, देखिए कितना अच्छा तेल है आईए भीया, तेल ले जाए संतु पूरे दिन घूमता है लेकिन उसका तेल कोई नहीं खरिदता संतु को तेल बेशते बेशते शाम हो जाती है क्या बात है, आज कोई तेल खरिद क्यों नहीं रहा है क्या आज मेरा दिन खराब हो जाएगा मुझे नहीं लगता कि आज मेरा तेल बिकेगा भी चलो, अब वापस चलता हूँ संतु घर की ओर चल देता है तब ही उसका पैर जमीन पर पड़े पत्थर से टकराता है और वा जमीन पर धड़ाम से गिरता है उसका तेल का मटका टूक जाता है अरे राम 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 ये क्या हो गया इतना भारी नुक्सान हो गया ओफो अरे बेटा तुम तेल बेज कर आ गये तेल बिक गया की नहीं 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 मा आज तो तेल की एक बूंद भी नहीं भी की और तेल का मटका भी तूट गया लेकिन बेटा ऐसा कैसे हो सकता है कि तेल की एक बूंद भी नहीं भी की और तेल का मटका भी तूट गया क्या बताओ मा, आज सुबा सुबा जब मैं तेल बेचने के लिए निकला था तभी मुझे एक बिखारी मिल गया और उसने तेल मांग कर मेरा पूरा दिन खराब कर दिया तो बेटा, क्या तुमने उस बिखारी को तेल दिया या नहीं? नहीं मा, मैंने उस बिखारी को तेल नहीं दिया था क्योंकि वा बिखारी मुफ्त में ही तेल मांग रहा था अरे बेटा, ये तुमने क्या कर दिया तुम्हे उस बिखारी को तेल देना चाहिए था जरा से तेल में तुम्हारा क्या बिगड़ जाता तुम ऐसा करना बेटा कल तुम तेल बेचने के लिए उसी स्थान से निकलना और उस आदमी को अपने हाथों से थोड़ा सा तेल लगा देना फिर आगे बढ़ना संतु सुबा होते ही तेल का मटका लेकर निकल पड़ता है अरे भाईया थोड़ा सा तेल मुझे दे दीजिये ठीक है भाईया आप चुपचाप पड़े रहिए मैं अभी आपको तेल लगा देता हूँ फिर संतु विक्रमदित्य को तेल लगा देता है और वहां से चल देता है उस दिन संतु तेल बेचते बेचते ठक जाता है लेकिन उसका मटका खाली नहीं होता अरे मा जी देखिए आज तो मैं तेल बेचते बेचते ठक गया लेकिन तेल का मटका खतम ही नहीं हुआ देखिए मा आज तो मटका पूरी तरह तेल से भरा हुआ है अरे बेचा ये सबचमतकार उस आदमी के कारण ही हुआ है वह कोई सधारन आदमी नहीं है बेचा तुम ऐसा करो कल उस आदमी को अपने घर उठा कर ले आना वह कोई जरूर एक महान आत्मा है अगले ही दिन संतु ऐसा ही करता है विक्रमा दित्य को अपने घर ले आता है फिर संतु विक्रमा दित्य की खूप सेवा करता है एक दिन की बात है संतु हमारे साथ चलो तुमें महराज ने बुलाया है महराज क्या बात है आपने हमें याद किया बोले महराज हमारे लिए क्या आदेश है अरे संतु अगले महीने हमारी बेटी का सोयंवर है तो मुझे सोयंवर के लिए दस कुंटल तेल चाहिए लेकिन महराज मैं इतना सारा तेल कहां से लाओंगा मैं एक दिन में सिर्ब पांच किलो ही तेल बना सकता हूं महराज और अगले महीने तक मैं दस कुंटल तेल कैसे बुना पाऊंगा महाराज संतू मैं कुछ नहीं जानता मुझे दस कुंटल तेल चाहिए और वो भी अगले महीने तक इतना सुनकर संतू बहुती चिंतित हो जाता है और वहां से चला जाता है क्या बात है भाई आज तुम बहुती चिंतित दिखाई दे रहे हो क्या बताओ भाईया आज मैं बहुत परेशानी में हूँ समझ नहीं आ रहा कि क्या करूँ अरे भाई ऐसी कौन सी समझ से आ गई जो तुम इतना परेशान हो रहे हो बताओ मुझे अरे भाईया मैं परेशान इसलिए हूँ क्योंकि अगले महीने राजा की बेटी का सोयंबर है तो राजा ने मुझसे दस कुंटल तेल मांगा है लेकिन मैं दस कुंटल तेल अगले महीने तक कैसे बना पाऊंगा जबकि मैं एक दिन में पांच किलो ही तेल निकाल पाता हूँ यदि राजा को तेल नहीं दिया तो राजा मुझे पांसी पर ही चड़ा देगा अरे भाई तुम परेशान मत हो राजा से कह दो यदि आपको दस कुंटल तेल चाहिए तो अपने महल से लेकर हमारे घर तक एक नाली बनवा दे क्योंकि इतना सारा तेल हम लेकर तो नहीं आ सकते इसलिए हम अपने घर से ही तेल बना बना कर नाली में डालते रहेंगे जो तेल आपको आसाने से आपके घर तक पहुँच जाएगा फिर संतू यह खबर राजा तक पहुँचा देता है राजा का तुरंत आदेश हुआ और नाली बननी चालू हो गई कुछ दिनों में ही नाली बनकर तयार हो जाती है अरे भाईया आपके कहे अनुसार मैंने राजा से नाली तो बनवा ली लेकिन इतना सारा तेल कहां से लाओ संतू तुम परेशान मत हो तुम अपने तेल से भरे हुए मटके को मेरे पास लेकर आओ फिर संतू राजा को तेल से भरा हुआ मटका दे देता है तो राजा मटके से तेल उस नाली में गिराने लगता है राजा मटके से तेल सुबा से लेकर सां तक गिराता है लेकिन मटका तेल से खाली नहीं होता उधर राजा का पूरा कुंड तेल से भर जाता है सैनिको जाओ और संतु से कह दो कि तेल दस कुंटल से भी जाधा हो गया है अब वह तेल गिराना बंद कर दे सैनिक तुरंत ही संतु के घर पहुँच जाते हैं और राजा का आदे सुना देते हैं इस प्रकार की घटना देखने के बाद संतु बहुत खुस हो जाता है हे प्रभू मैंने आपकी पूजा सचे दिल से की है और हमेशा की तरह मैंने बस आप से यही मांगा है कि मेरे वर राजा विक्रमा दित्ती ही हो और दूसरा कोई नहीं अरे भाई आज तुम इतना सच धजकर कहां जा रहे हो कहीं नहीं कहीं नहीं आज राजा की बेटी का स्वयंबर है तो मैं वहीं जा रहा हूँ पता नहीं राजा की बेटी मेरे गले में ही वरमाला डाल दे बहुत अच्छी बात है यदि तुम बुरा ना मानो तो मुझे भी अपने साथ ले चलो मैं भी देखना चाहता हूँ कि आखिर राजा के बेटी का स्वयंबर कैसा होता है ठेक है भाईया यदि आप भी चलना चाहते हैं तो चलिए राजा के महल में अनेग प्रकार के राजा और महराजा आते हैं उन्ही के बीच संतु जाकर खड़ा हो जाता है और विक्रमादित को दूर एक कोने में खड़ा कर देता है हे प्रभू आज मेरा स्वयंबर है आप तो जानते ही हैं कि मैं सिर्फ विक्रमादित से ही विवा करूँगी हे प्रभू यदे मैंने आपकी भक्ती सच्चे मन से की है तो ये वर्माला सिर्फ और सिर्फ विक्रमादित के गले में ही पड़े राजकुमारी पदमिनी वर्माला लेकर पूरे सभा में घुमती है हे वर्माला तुम जाओ और विक्रमादित के गले में पड़ जाओ हवा में उड़ता है और कोने में खड़े राजा विक्रमा दित्य के गले में पढ़ जाता है अरे ये क्या राजकुमारी पदिमनी से तो भूल हो गई और उन्होंने या वर्माला एक मामूली से आदमी के गले में डाल दिया है हाँ हाँ राजकुमारी से पुना वर्माला डलवाया जाए राजकुमारी पुना उस वर्माला को आदेश देती है तो वर्माला फिर से राजा विक्रमादित्य के गले में पड़ जाता है तभी राजा विक्रमादित के उपर से शाड़े छे महीने का सनी हट जाता है और वह वापस अपने वास्तविक रूप में आ जाते हैं ये सब देख कर हैरान हो जाते हैं फिर राजा विक्रमादित उस राजा को अपनी सारी कहानी बताते हैं फिर राजा अपनी पदमिनी को लेकर वहां से चला जाता है